Hello everyone, welcome back to our channel. और आज की हमारी क्लास का टॉपिक है क्लॉक। क्लॉक यानी घड़ी। जो स्टेट लेवल के एग्ज़ाम होते हैं उनमें घड़ी से एक क्वेश्चन बनता ही बनता है। होपफुली इस एग्ज़ाम में भी बनेगा। और ये बहुत ईजी टॉपिक है, आपको बस तीन फॉर्मूले याद रखने हैं। उन तीन फॉर्मूले से आपका पूरा कोई भी क्वेश्चन आ जाए, इसमें बस तीन ही टाइप के क्वेश्चन होते हैं जो मोस्टली आते हैं, वो इजीली आपके कवर हो जाएंगे। लेकिन घड़ी के क्वेश्चन करने से पहले आपको जो बेसिक चीज़ें हैं वो वो क्या समझनी है वो मैं आपको पहले बताती हूँ। आपने घड़ी का स्ट्रक्चर देखा होगा, ऐसे सर्किल के फॉर्म में वृत्त की तरह तरह हमारी जो होती है घड़ी होती है। इसमें तीन टाइप की सुई होती है हमारे पास, जिन्हें हैंड्स भी बोलते हैं हम। एक होती है मिनट हैंड्स, मिनट की सुई, दूसरी होती है घंटे की सुई, आवर हैंड्स, एंड तीसरी होती है हमारी सेकंड की सुई। अब अगर मैं बात करूं, मैं सबसे पहले आपको मिनट का बताती हूँ, फिर मैं आपको घंटे का बताऊँगी। अगर मिनट की कोई भी सुई घूम रही है, यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ से वापस यहाँ पे आ रही है, तो ये कोण बनाती है साठ डिग्री, सॉरी तीन सौ साठ डिग्री का। और आपको ये पता है कि पूरे ये मिनट कितने होते हैं, एक चक्कर लगाने में एक घड़ी जो मिनट की सुई है वो कितने मिनट लेती है, साठ मिनट लेती है। यानी साठ मिनट में कितने डिग्री का कोण बनता है, तीन सौ साठ मिनट का, तीन सौ साठ डिग्री का। और हमें ध्यान रखना है, हमें हर चीज़ के लिए एक मिनट का भी जो एंगल है उसको फाइंड करना है, और एक आवर का जो घंटे का एंगल है उसे भी हमें ध्यान रखना है। ये दोनों चीज़ें अगर आपको याद हैं तो, अगर आपको फॉर्मूला भी नहीं याद है तो भी आप क्वेश्चन कर लोगे। तो अभी मैंने आपको बताया कि साठ मिनट में कितने डिग्री का कोण बनाया, तीन सौ साठ डिग्री का। आप ये चीज़ ध्यान रखिए, जब भी ये पूरा घूम के कोई चीज़ बनता है तो हमेशा तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनता है। ऐसे सीधा अगर कोई बनेगा तो एक सौ अस्सी डिग्री का बनता है, वन एटी, और ऐसा अगर बनता है तो ये नाइन्टी डिग्री का बनता है। अब साठ मिनट में तीन सौ साठ है तो एक मिनट में कितना हो जाएगा, तीन सौ साठ अपॉन साठ, वन ज़ीरो से वन ज़ीरो कैंसिल, यानी एक मिनट में जो एंगल बनता है आपका सिक्सटी डिग्री का बनता है। आपको ये ध्यान रखना है आगे, सॉरी सिक्स डिग्री का बनता है। एक मिनट में एंगल बनेगा सिक्स डिग्री का। आपको आगे के क्वेश्चंस के लिए ध्यान रखना है। और अगर मैं बोलूँ घंटे की बात करूँ तो आपको पता है कि ये फिर घंटे और यहाँ से यहाँ तक कितने घंटे होते हैं, आपने देखा होगा वन टू बारह घंटे होते हैं, यहाँ पे लास्ट में बारह बजते हैं। तो बारह घंटे में कितने डिग्री का कोण बना रहा है, मैंने अभी बताया कि चाहे कोई भी सुई घूमे वो तीन सौ साठ ही डिग्री का कोण बनाएगी। तो बारह घंटे में बन रहा है आपका थ्री सिक्सटी डिग्री का, तो एक आवर में कितना बन जाएगा, थ्री सिक्सटी अपॉन ट्वेल्व, ये हो जाएगा थ्री एंड थर्टी। अब आपको पता चल गया है कि एक मिनट में कोण बनता है मिनट की सुई में छः डिग्री का, और एक घंटे वाली सुई जो बनाती है वो बनाती है आपका तीस डिग्री का कोण। ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अब तीसरी बात मैं एक आपको बताती हूँ कि किस टाइप के आपके पास क्वेश्चन आएंगे। एक क्वेश्चन आपके पास बनता है कि आपके पास क्वेश्चन आ गया तीन बज के अगर चालीस मिनट है, किसी घड़ी में तीन बज के चालीस मिनट का समय हो रहा है, तो आप बताइए कि उन उस समय घड़ी में कोण कितना बन रहा होगा दोनों सुइयों के बीच। दोनों आपको ये देखना है कि दोनों हैंड्स के बीच या सुइयों के बीच एंगल फाइंड करना। फर्स्ट टाइप आप इसे नोट कर लीजिएगा, दोनों सुइयों के बीच कोण कैसे कित कैसे फाइंड करते हैं। तो हमें एंगल फाइंड करने के लिए एंगल का फॉर्मूला होता है एंगल्स बिटवीन हैंड्स या दोनों सुइयों के बीच कोण। इसका फॉर्मूला होता है ग्यारह बटे दो, eleven upon two into minute minus thirty hour. ग्यारह बटे दो मिनट की जगह आपको मिनट जितना दिया होगा माइनस थर्टी इंटू आवर. अब देखिए, अभी हमें समय दिया था तीन बज के चालीस मिनट, मुझे अगर इसके लिए निकालना है तो फिर मैंने इसे फॉर्मूले में रखा eleven upon two into minute, minute की जगह है चालीस माइनस थर्टी आवर, आवर कितने हैं मेरे थ्री, तीन बज के बटे यानी तीन घंटे हो गए इंटू थ्री। अगर मैं इसे काटूं तो हो जाएगा ट्वेंटी, ग्यारह और ट्वेंटी की मल्टीप्लाई करेंगे तो दो सौ बीस माइनस नब्बे, और दो सौ बीस में से अगर आप नब्बे घटा देंगे तो ये हो जाएगा आपका वन थर्टी डिग्री। आपका जो एंगल बना वो बनेगा आपका one thirty degree. In case अगर ये वाली वैल्यू आपकी बड़ी आती, अगर यहाँ पे देखिए आप, अगर ये होता हमारा कि चार बज के बीस मिनट पे आपको एंगल फाइंड करना है दोनों सुइयों के बीच, तो फिर से हमने फॉर्मूला लगाया ग्यारह बटे दो into minute minus thirty into hour, hour आपके हैं घंटे चार। फिर से मैंने इसे कैंसिल आउट किया, ये कटेगा आपका दस बारी, दस से अगर मैं मल्टीप्लाई करूँगी तो एक सौ दस माइनस एक सौ बीस। इस कंडीशन में क्या करते हैं, आपको एक एक सौ बीस में से एक सौ दस घटा देना है, जो कि हो जाएगा आपका दस डिग्री। तो आपका जो अगर इसके बीच एंगल बनेगा वो कितना बनेगा, दस डिग्री का बनेगा। ये चीज़ आप एक पॉइंट नंबर वन ध्यान रख लीजिए कि हमें दोनों सुइयों के बीच एंगल कैसे निकालना है, कोण कैसे ज्ञात करना है। अब दूसरा पॉइंट होता है जब हमें कोण या एंगल दिया हुआ हो, एंगल दिया हुआ हो और हमें ज्ञात करना है टाइम। अब इस, इस टाइप के क्वेश्चन में तीन कंडीशन होती है। जब एंगल आपका ज़ीरो डिग्री होता है, सेकंड एंगल आपका नाइन्टी डिग्री होता है और थर्ड आपका एंगल वन एटी डिग्री होता है। लेकिन आपको मोस्टली ऐसे एंगल दिए नहीं रहेंगे। आपको क्वेश्चन में बोला होगा कि जो दोनों सुइयां हैं वो लंबवत हैं। लंबवत का मतलब है परपेंडिकुलर है, 90 डिग्री का कोण बन रहा है, या दोनों सुइयां एक दूसरे के अपोजिट है। अपोजिट मतलब एक सुई का मुंह इधर है, दूसरे का इधर है। इसका मतलब क्या हो गया कि दोनों के बीच 180 डिग्री का कोण बन रहा है। और तीसरी कंडीशन होती है कि दोनों सुइयां संपाती हैं। संपाती मतलब एक दूसरे के ऊपर है। अगर घंटे की सुई यहाँ पे है तो मिनट की सुई भी उसके ऊपर है। तो उस कंडीशन में क्या होता है, एंगल बनता है आपका ज़ीरो डिग्री का। और अगर आपको एंगल दिए हुए हैं तो आपको टाइम कैसे फाइंड करना है, उसका आपका फॉर्मूला होता है तो अब आपको एंगल दिए हैं, अब आपको निकालना है टाइम। जब एंगल गिवन हो और हमें टाइम निकालना हो, आप ये सारे फॉर्मूले एक बारी पहले ही शुरू में लिख लीजिए ताकि जब क्वेश्चन आए तो आपको कोई भी दिक्कत ना हो। तो इसका फॉर्मूला होता है two upon eleven H into thirty plus minus angle यानी ए। अब प्लस और माइनस, आपको किस कंडीशन में प्लस करना और किस कंडीशन में माइनस। अब आपके पास ये घड़ी होती है, घड़ी के दो पार्ट होते हैं, one two three four and five, और यहाँ पे बारह और छः ये होता है। जब भी हमारे पास इस पोर्शन का टाइम हो, इधर का प्रथम चतुर्थांश बोले या फर्स्ट क्वाड्रेंट बोले से, तो हमें प्लस लेना है। और जब इस टाइम इस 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 हिस्से का टाइम हो तो हमें क्या करना है, फॉर्मूले में माइनस लेना। अब जब क्वेश्चन आएगा तो आप इसे इजीली समझ जाओगे। और तीसरा होता है आपको मिरर वाला क्वेश्चन होता है, मिरर यानी दर्पण वाला। तो आपको वो इसमें दिया हुआ होता है कि आपने किसी दर्पण के आगे या मिरर के आगे किसी घड़ी को रखा और दर्पण में आपको समय कुछ दिखा, तो आपको जो रियल टाइम होगा या वास्तविक समय होगा वो आपको फाइंड करना है। ये वाले क्वेश्चन और इस टाइप के मैं आपको कल बताऊंगी। आज जो दो है उसको आज हम फिनिश करेंगे। तो चलिए वन बाय वन अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। An accurate clock shows seven A M through how many degrees will the hour hand rotate when the clock shows one P M। इसमें बोल रहा है कि किसी घड़ी में सात बजे हैं तो जो घंटे की सुई है वो कितने डिग्री घूमेगी या कितने डिग्री का कोण बनाएगी जबकि घड़ी में एक बजे हों। तो बेसिकली आपको सात बजे से एक बजे के बीच कितने घंटे घड़ी की, आपको ये देखना है कि घंटे की सुई की बात हुई है यहाँ पे। आपको मैं इसी में मिनट की सुई की भी बात बताऊंगी कि कैसे हमको उस क्वेश्चन को करना है। अब देखिए घंटे की सुई कितना घूमेगी, सात बजे से पहले देखिए कि एक बजे तक कितना घंटा हो गया, seven eight nine ten eleven twelve and one, यानी घंटे कितने हुए one two three four five six. तो घंटे कितने हो गए हमारे पास, आवर कितने हो गए सिक्स आवर्स, यानी हमें छः घंटे के बीच का कोण ज्ञात करना है। अभी मैंने आपको एंगल का बताया था कि जब एक घंटे में जो घंटे की सुई है वो बनाती है आपका थर्टी डिग्री का एंगल, तो छः घंटे में कितना बना देगी, सिक्स आवर्स में बना देगी आपका थर्टी इंटू सिक्स यानी वन एटी डिग्री का एंगल। तो आपका ये क्वेश्चन तो बहुत इजी क्वेश्चन था। अगर इसमें मिनट का पूछा होता कि मिनट कितने डिग्री का एंगल बनाएगी, तो उसके लिए आपको सात और एक के बीच पहले आपको पता है कि छः घंटे हुए। अब एक घंटे में साठ मिनट होते हैं तो छः घंटे में कितने हो जाएंगे, three sixty, three sixty minute. अब आपको पूछा हुआ है कि थ्री सिक्सटी मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनेगा, तो जब एक मिनट में छः डिग्री का बनता है तो थ्री सिक्सटी में आप उसको मल्टीप्लाई कर लोगे तो वो आपका एंगल निकल जाएगा। अब हम आगे आगे अपना क्वेश्चन देखते हैं।
By twenty minutes past four the hour hand has turn through how many degrees if then the clock is twelve P M. इसमें ये बोल रहा है कि चार बज के बीस मिनट में घंटे की सुई कितने डिग्री घूम जाएगी या कितने डिग्री का कोण बनाएगी यदि जो समय है वो बारह बजे से स्टार्ट हुआ है। अब मैं सबसे पहले आपको घंटे की सुई छोड़ के इसमें मैं अगर पूछा जाता कि चार बज के बीस मिनट में समय दिया हुआ है और एंगल पूछा जाता तो आप कैसे करते। अभी तो इसमें पूछा है कि घंटे की सुई कितना, कितने डिग्री का कोण बनाएगी, और अगर ये पूछा जाता कि दोनों सुइयों के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा तब आप कैसे करते। तो फिर से अगर आप वही वाला फॉर्मूला लगाते eleven upon two minute, minute की जगह है twenty minus thirty into four, तो इसे काटेंगे टेन टाइम्स एक सौ दस माइनस एक सौ बीस, तो आपका हो जाता ये द, मैंने बताया जब यहाँ बड़ा आ जाए तो इसमें से माइनस करेंगे तो दस डिग्री, यानी चार बज के बीस मिनट पे चार बज के बीस मिनट कुछ ऐसे बनेंगे तो ये कोण कितना बजे बनेगा आपका दस डिग्री का। लेकिन यहाँ पे पूछा है कि घंटे की सुई कितना चल लेगी बारह बजे से। अब देखिए आप यहाँ से बारह बजे से चार बजे तक यानी चार घंटे हो गए हैं। चार घंटे में कितने डिग्री का कोण बनाया होगा? सबसे पहले एक घंटे में बनता है आपका तीस डिग्री का, तो चार घंटे में कितना हो जाएगा चार गुणा तीस यानी एक सौ बीस डिग्री का आपका उसने चार घंटे में बना लिया। अब बचे बीस मिनट, चार बज के बीस मिनट। अब बीस मिनट को क्या करना पड़ेगा, हमें घंटे में चेंज करना पड़ेगा। तो घंटे में चेंज करने के लिए हमें साठ से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा आपका एक बटे तीन आवर, यानी बीस मिनट बराबर एक बटे तीन घंटे, एक बटे तीन घंटे। अब अभी आपको पता है कि एक घंटे में तीस, एक घंटे में अगर तीस डिग्री का कोण बन रहा है तो एक बटे तीन घंटे में कितना बनेगा, तीस गुणा एक बटे तीन यानी टेन डिग्री। और अभी हम पहले वाले में निकाल चुके थे एक सौ बीस, तो उसने चार बजे तक बना लिया था और बीस मिनट में कितना बनाया फिर दस डिग्री का, तो टोटल एंगल कितना हो गया आपका एक सौ तीस डिग्री का। ये आपका बना है घंटे की सुई द्वारा। अगर मिनट की सुई द्वारा निकालना हो, अगर क्वेश्चन में ये पूछा जाता है कि चार बज के बीस मिनट तक मिनट की सुई ने कितना, कितने डिग्री का कोण बनाया, तो मिनट की सुई के लिए अगर आप निकालो तो चार घंटे को फिर से आप मिनट में चेंज कर दोगे तो वो हो जाएगा आपका चार गुणा साठ यानी दो सौ चालीस मिनट। उसके बाद बीस मिनट ये हैं यानी बीस, तो हो जाएगा दो सौ साठ मिनट। दो सौ साठ मिनट में आपको फाइंड करना है कि मिनट की सुई ने कितने डिग्री का एंगल बनाया होगा। Question number third is at what time between five thirty and six will be will the hands of a clock be at right angles. इसमें बोल रहा है कि पाँच बज के तीस मिनट और छः बजे के बीच जो हैंड्स हैं या सुइयां हैं वो राइट एंगल्स यानी 180 डिग्री के एंगल में हो या एक दूसरे के विपरीत हो, वो टाइम आपको ज्ञात करना है। अभी मैंने आपको शुरू में फिर जो दूसरा फॉर्मूला बताया था कि आपको एंगल दिया हुआ होगा और आपको समय ज्ञात करना है, तो उसका मैंने फॉर्मूला बताया था आपको two two upon eleven H into thirty plus minus A. ये फॉर्मूले आप जब तीन चार बार कर लोगे तो ये फॉर्मूले अपने आप ही याद हो जाते हैं। बाकी मैं आपको क्वेश्चंस की लिस्ट दूंगी जब हमारा सिलेबस पूरा हो जाएगा, तो आप जब प्रैक्टिस करेंगे तो आपके सारे क्वेश्चन, सारे फॉर्मूले आपको अपने आप ही रट जाएंगे। अब देखिए, अब देखिए यहाँ पे दो समय है आपके पास, पाँच तीस भी है और छः भी है, यानी दो घंटे, एक पाँच है और एक छः है। तो आपको कौन सा आवर यहाँ पे रखना है, कौन सा घंटा यहाँ पे रखना है, तो जो पहले वाला होता है वो आपको यहाँ पे पुट करना होता है। तो अगर हम इस क्वेश्चन में रखेंगे तो टाइम हमको फाइंड करना है टू अपॉन इलेवन, are की जगह हमने फाइव रख लिया, फाइव इंटू थर्टी। और मैंने बोला था कि अगर पहले चतुर्थांश में समय हो रहा हो तो आपको प्लस रखना है तो प्लस रखेंगे, और दूसरे में रखा हो रहा हो तो माइनस रखेंगे। तो यहाँ पे पहले में पाँच जो है यहाँ पे बनता है तो यहाँ पे हम प्लस रखेंगे, plus angle. Angle, right angle का मतलब होता है आपका एक सौ अस्सी, सॉरी राइट एंगल होता है आपका नाइन्टी डिग्री का, सम समकोण इसको बोलते हैं, नाइन्टी डिग्री के एंगल की बात हो रही है इसमें, तो यानी एंगल हो गया आपका 90 डिग्री का। अब कई बार यहाँ पे राइट एंगल या फिर इस टाइप के वर्ड ना हो, एंगल ना दिया हो, ऐसा बोला हो कि लाइंस एक दूसरे के अपोजिट हैं या लाइंस एक दूसरे के ऊपर लाई कर रही हैं, एक दूसरे के ऊपर हैं, तो आपको क्या करना है उस कंडीशन में। इसमें तो आपको अगर एक दूसरे के अपोजिट हों तो आपको 180 डिग्री रखना है और एक दूसरे के ऊपर लाइंस हों तो आपको ज़ीरो डिग्री रखना है। इसको हम इस कंडीशन को संपाती बोलते हैं, मैंने आपको बताया था, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं कोइंसाइड। कोइंसाइड लाइंस वो होती हैं जो एक दूसरे के ऊपर हों, इन्हें हम संपाती रेखाएं कहते हैं। अब अगर हम इसे इस ऊपर वाली इक्वेशन को सॉल्व करें तो ये हो जाएगा हमारे पास टू अपॉन इलेवन को मैंने ऐसे ही रहने दिया, फाइव को थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा वन फिफ्टी प्लस नाइन्टी। फिर हम इसे सॉल्व करेंगे तो two upon eleven into one fifty और नाइन्टी के को ऐड करते हैं अगर हम, तो हमारे पास आता है टू फोर्टी, और टू फोर्टी और टू की मल्टीप्लाई अगर हम करें तो हमारे पास आएगा फोर एटी अपॉन इलेवन। अब इलेवन को हम इलेवन की अगर हम भाग करें फोर एटी में, तो अगर मैं इसे देखूं तो ये four time four forty four, यहाँ बचेगा फिर फोर, फिर बचे फिर जाएगा थ्री से थर्टी थ्री, और नीचे हमारा बचेगा सेवन। तो ये क्या हो जाता है, जो ये रिमाइंडर बचता है, शेषफल बचता है, तो इसको हम ऐसे लिखते हैं कि फोर्टी थ्री जो हमारा भाग दे के आया and seven eleven. तो ये कितना हो गया आपके टोटल मिनट्स निकलते हैं। समय जो ये भी ये जो निकलता है ये मिनट्स निकलता है और इसको हम ऐड करते हैं जो हमारे पास घंटा था। घंटा शुरू में कितना था? पाँच। तो हमारा समय क्या निकलेगा? टोटल जो समय निकलेगा वो निकलेगा पाँच बज के या पाँच बज के, यहाँ पे इंग्लिश में दिया है पास्ट फाइव, जो अभी हमारा आंसर निकला forty three and seven by eleven minute, पाँच बज के तैंतालीस सही सात बटे ग्यारह मिनट। ये आपका घंटा हो गया है और ये आपके मिनट्स जो हमने कैलकुलेट करके निकाले। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं अपना। अब पूछा हुआ है कि how many times in a day the hands of a clock are straight, कि कितने दिन में कितनी बार किसी घड़ी की सुइयां सीधी रहती हैं। सीधी का मतलब अब दो तरीके से रह सकती हैं। एक कंडीशन ये होगी जब ये अपोजिट डायरेक्शन में है, यानी इनके बीच 90 डिग्री का कोण बन रहा है, और दूसरी कंडीशन में ये है कि जब ये संपाती हैं, कोइंसाइड है, यानी एक दूसरे के ऊपर एक, एक सुई के ऊपर दूसरी सुई है। तो जब ये कंडीशन होती है तो 22 बार दिन में दोनों सुइयों के बीच 180 डिग्री का कोण बन रहा होता है और 22 बार दिन में दोनों सुइयों के बीच 0 डिग्री, यानी एक दूसरे के ऊपर वो लाइंस होती है। तो कितने हो गए? 22 प्लस 22, 44 टाइम। ये आपको क्वेश्चन एज it is याद रखना है कि कितनी बारी घड़ी की सुइयां दिन में स्ट्रेट होती हैं, सीधी होती हैं दोनों सुइयां, 44 बार। इनमें से 22 बार अगर ये पूछा जाए कि कितनी बार 180 डिग्री का एंगल बनता है, 22 बार, और कितनी बार यानी ये एक दूसरे के अब विपरीत होती हैं, अपोजिट होती हैं, और कितनी बार एक दूसरे के ऊपर होती हैं, 22 बार, और इस, इस कंडीशन में 0 डिग्री का एंगल बनता है। अब हम क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं अपना। Now question number five is at what time between four and five o'clock will the hands of a watch point in opposite direction. अब देखिए, मैंने आपको पहले भी बोला था कि मोस्ट ऑफ द टाइम आपको एंगल नहीं देगा, कोण आपको नहीं देगा, और आपको इसी तरीके से वो किसी भाषा में दे देगा कि घड़ी की जो सुइयां हैं वो विपरीत दिशा में, विपरीत मतलब अगर एक सुई घंटे की इधर को है तो ठीक उसके विपरीत मिनट की सुई इधर को होगी, यानी इन दोनों के बीच कोण कितने डिग्री का बन रहा है, 180 डिग्री का कोण बन रहा है। तो फिर से मैंने वही बोला, जब आपको एंगल गिवन हो और आपको टाइम निकालना है तो टाइम का फॉर्मूला होता है two upon eleven H into thirty. अब देखिए 4 और 5 बजे के बीच की बात है, यानी प्रथम चतुर्थांश में बन रहे, फर्स्ट क्वाड्रेंट में बन रहे, तो प्लस होगा, प्लस ए। अब मैं इसे सॉल्व करती हूँ तो ये हो जाएगा two upon eleven five into thirty, sorry five into, इसमें बात कर रहे हैं हम फोर बज फोर इसमें आएगा आपका टू अपॉन इलेवन, एच की जगह हमारा आएगा पहले वाला जो घंटा होता है ये हमारा four, H into thirty plus angle, angle कितना बताया मैंने आपको वन एटी। अब इसे हम आगे सॉल्व करेंगे तो टू अपॉन इलेवन ये हो जाएगा वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी और वन एटी को अगर हम ऐड करते हैं तो ये आता हमारा थ्री हंड्रेड, तीन सौ, और तीन सौ की गुणा दो से करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा सिक्स हंड्रेड, और सिक्स हंड्रेड को हम इलेवन से डिवाइड करेंगे। तो इलेवन से अगर मैं सिक्स हंड्रेड को डिवाइड करती हूँ तो ये इस तरीके से होगा, फाइव टाइम्स जाएगा फिफ्टी, फिफ्टी फाइव, ग्यारह और पाँच की मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी फाइव, फिर यहाँ पे बचेगा पाँच ज़ीरो, फिर फोर टाइम्स जाएगा फोर्टी फोर, इधर बचेगा छः। तो मैंने कहा इसको कैसे लिखते हैं हम, जितना भागफल आया आपका वो यहाँ होगा, ये नीचे रिमाइंडर शेष आया उसको यहाँ, और ये ये आपकी बन गई है संयुक्त भिन्न, यानी कितने मिनट हुए चौवन सही छः बटे ग्यारह मिनट। और वो उसको हम किस में जोड़ते हैं, जो कि पहला घंटा था, तो हमारा समय कितना हो जाएगा चार बजकर चौवन सही या चार घंटे चौवन सही छः बटे ग्यारह मिनट, या देखिए चार बजकर चौवन सही छः बटे ग्यारह मिनट, जो कि आपका ये आंसर है fifty four plus six by eleven past four. तो आज का, आज के जो टॉपिक में थे हमने दो चीज़ें सीखी कि जब हमारे पास टाइम गिवन हो तो एंगल कैसे फाइंड करना है, और दूसरा अगर एंगल गिवन हो तो टाइम कैसे फाइंड करना है। ये दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं और इसी से ज़्यादातर क्वेश्चन बनते हैं, तो इनको आप आज अच्छे से कर लीजिएगा। कल जो इसके बाकी टाइप के क्वेश्चन बचे हैं कल वो हम लोग करेंगे। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं हम अगली क्लास में। तब तक के लिए good bye, take care, good luck.